अमारिका का जंगी जहाज तेनाते हैं जूर्मनी फ्रांस की जो है वार्शिप का तेनाते हैं या तकी भारत की भी जहाज जो हैं वहाँ पर तेनाते हैं जिसके बाद इस सवाला का अदलगातार इस बात का उट रहा है कि सिर्फ वहाँ पर जो है अमारिका और ब्रिटेन तो यहां पर जिस तरीके से यूएस यूगे के जॉइंच ऑपर चला है लेकिन अब यहां पर जवाब भी दिया गया है लेकिन अमारिक और बिटेंग के हमलों ने यमन में हूती विद्रोयों की कमर तोड़नी शुरू कर दी है कहां कहां हमला हुआ सबसे पहले आप तो यह ब यहां से हूती विद्रोयों के ख्रूँज मिसाइले दाते हैं यमन की राजदानी सना में चार जगाव पर हमले हुए है यह हूती के सैन्ने ठिकाने है और वही उतरी यमन के साड़ा में हमला किया गया । दावा यह किया जवारे कि हूती का ट्रेनिंग कैम्प यहां पर यमन के बाजिल में भी हमला हुआ है जहां हूती का अड़ा है तो यह आपको वो वो जगाई दिखा रहे हैं जो आपर हमले हुए है तो देखें यहां पर हूती विद्रोयों के ठिकानों को तबाह कर दिया गया है लेकिन इराक में भी अमेरिकी दूतावास पर हमला हुआ है अमेरिकी सूत्रों ने दावा किया है कि हमले के पीछे इरान समर्थे तातंकी संगर्थन हो सकते हैं जो इस इलाके में अमेरिकी ठिकानों पर हमला कर रहे हैं आला कि देखें तस्वीर अब तक साफ नहीं हो पाई है लेकिन यहां पर खूफिया सूत्रों के मुताबिक अमे से नाका इस्तमाल किया है देखे बिटेन के टाइफून लड़ाको विमानों ने साइप्रस से उडान भरी और यमन में हूती के ठिकानों पर हमले बोल दिये वहीं अमारिका ने पस्चिमेश्या में तैनात अपनी जंगी जहाजों से मिसाइल हमलों को अंजाम दिया बिटेन ने अपनी सबमरीन से भी मिसाइले दागी जिसने यमन के दो शेरों में हूती ठिकानों को तबहा कर दिया हमलों को अंजाम देने के लिए खास तोर पर टॉम हॉक मिसाइल का इस्तमाल किया जा रहा है तो हूती पर किसे हमला किया गए यह आपको बता रहे है जो महॉक मिसाइल का इस्तमाल किया गया है साथी तमाम जो सेना के लोग है वो फिलाल वाग ग्राउंड पर मौज़ोद है क्योंकि इससे पहले रशिया यूकरेन का युद हम देख चुके हैं साथी इस्राइल और फिलिस्तीन के बीच जो युद अभी जारी है वो भी हम देख रहे है लेकर इन सब के बीच में तीसरा मोर्चा खुलता हुआ नजर आ रहा है तो यमन पर हमला करने के लिए ब्रिटेन और अमारिका ने रेखी जॉइंट यहाँ पर ऑपरेशन चलाया है किस तरीक से लड़ा को विमान जंगी जहाजों की हम बात करें यह यहाँ पर यमन पर हमला कर रहे हैं लेकिन यमन ने भी बलटवार किया है और कहा है चाहे ब्रिटेन हो अमेरिका हो कितनी ही सूपर शक्तियां क्यों ना हो वो खाक में मिला देंगे लेकिन अभी यह जंग का खाड़ा बन चुका है और लोग यहाँ पर जो है वो डरे होई है तस्तरीके से पूरी तरह से समाप्त कर दें, दस मुल्कों ने किस तरीके से हूती का दम निकाला है, हम आपको वो दस शक्सियत भी दिखा रहे, वो दस बड़े देश भी दिखा रहे, जिसमें दक्षण कोरिया, जर्मनी, कैनेडा, बिटेन, अमारिका, ऑस्ट्वेलिया, बे हूती विद्रोही जिस तरीके से लगतार आतंक मचा रहे थे अब चुन-चुन करके हूती विद्रोहीों के ठिकालों पर अमारिका और ब्रिटिन की सेना मुख्य तोर पर हमला कर रही है